हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iPhone 11 Pro Max versus 12 Pro Max का फुल इन डेप्थ कंपैरिजन, वो भी लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर मैं आज आपको करके बताने वाला हूँ कि काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रहा हूँ 12 Pro Max, पहले 11 Pro Max यूज़ करता था एज अ प्राइमरी डिवाइस। मैंने दोनों डिवाइस को इस्तेमाल किया है और यहाँ पे हम चेकआउट करेंगे कि कौन सा फ़ोन जो है इन दोनों में से आपके लिए रहेगा बेहतर। क्या अगर आप iPhone 11 Pro Max user है तो 12 Pro Max पे आपको अपग्रेड करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, वर्थ इट है इस साल का 12 Pro Max, या फिर अगर आप नया आईफोन लेना चाह रहे हो तो दोनों में से कौन से आईफोन के लिए आपको जाना चाहिए? क्या 11 Pro Max लेके आपको पैसे बचाने चाहिए या फिर 12 Pro Max में ऐसे कुछ खास फीचर्स है जो कि लॉन्ग टर्म में आपको मदद करेंगे एक बेहतर एक्सपीरियंस पाने के लिए? आइए इस वीडियो में चेकआउट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों design और build क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो दोनों का जो design है वो काफ़ी हद तक सिमिलर भी है और काफ़ी हद तक अलग भी है। बैक अगर देखेंगे तो फ्रॉस्टेड ग्लास बैक है, दोनों में पीछे वायरलेस चार्जिंग आती है, सेंटर में एप्पल लोगो है। लेकिन यहाँ पे 12 Pro Max जो है इसके अंदर दिए हुए हैं मैग्नेट्स जो कि मैगसेफ चार्जर और उसके एक्सेसरीज वगैरह इसके साथ बनाते हैं कंपैटिबल। लेकिन अगर आप मैगसेफ के एक्सेसरीज वगैरह इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, जो कि मैं भी अभी नहीं कर रहा हूं, तो इससे आपको कोई भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए। दोनों फोन्स के बैक साइड पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, लेकिन iPhone 12 Pro Max के जो लेंसेज है वो आपको डेफिनेटली बड़े लगेंगे 11 Pro Max के मुकाबले। और यहाँ पे 12 Pro Max के अंदर आपको मिलता है एक लाइडार स्कैनर भी। अब ये क्या चीज़ें हैं सारी और ये किस तरीके से आपको डे टू डे लाइफ में मदद करेंगी, इसके बारे में आगे बात करेंगे हम लोग। बाकी दोस्तों अगर आप फोन्स को देखेंगे साइड से तो यहाँ पे जो 12 Pro Max है इसमें आपको मिलते हैं फ्लैट साइड्स और वहीं पे 11 Pro Max में आपको मिलते हैं राउंडेड साइड्स, लेकिन दोनों ही स्टेनलेस स्टील के बने हुए हैं। लेकिन जो 12 Pro Max है उसके जो साइड्स है फ्लैट होने की वजह से थोड़ा एक अलग लुक और ज़्यादा प्रीमियम लुक आपको देते हैं। अब ये कंप्लीटली डिपेंड करता है आपकी पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर। वैसे अगर आप देखेंगे कि विदाउट केस कौन सा फोन ज़्यादा कंफर्टेबल है होल्ड करने में, तो definitely it is 11 Pro Max 12 Pro Max के मुकाबले ज़्यादा कंफर्टेबल है, क्योंकि इसके एजेस जो है राउंड है और वहीं पे 12 Pro Max के जो एजेस है शार्प है। तो अगर आप विदाउट केस यूज़ करते हैं तो definitely 11 Pro Max will be more comfortable, क्योंकि ये थोड़ा डिग इन करता है आपकी स्किन में, आपके फ्लैश में। इसके अलावा दोस्तों सभी साइड से आप देखेंगे तो सारा जो पोर्ट प्लेसमेंट है, सारी जो चीज़ें दी हुई है दोनों फोन्स के अंदर वो सेम है। बॉटम से भी अगर आप देख लेते हैं दोनों फोन्स को तो यहाँ पे जो पोर्ट्स वगैरह दिए हुए हैं वो भी एग्जैक्टली सेम है। यहाँ पे मेरा जो 12 Pro Max है वो क्योंकि एम एम वेव वाली टेक्नोलॉजी वाला 12 Pro Max है, यूएसए वाला पीस है, तो यहाँ पे इसके अंदर राइट साइड पे आपको इस तरीके का एक एंटीना बैंड देखने मिलता है जो कि 11 Pro Max में नहीं है, क्योंकि उसमें 5G भी नहीं है। लेकिन अगर 12 Pro Max मेरा सिर्फ नॉर्मल 5G होता सब सिक्स गीगाहर्ट्ज़ वाला जो कि इंडिया में मिलता है, तो उसमें ये वाली जो चीज़ है आपको देखने नहीं मिलती। लेकिन ओवरऑल साइज और डायमेंशंस के बारे में अगर बात करते हैं तो 12 Pro Max जो है 11 Pro Max के मुकाबले सभी डायमेंशंस के अंदर बड़ा है, सिवाय थिकनेस के। थिकनेस के मामले में दिखने में 12 Pro Max जो है 11 Pro Max के मुकाबले थिक है, लेकिन एक्चुअल में वो 11 Pro Max के मुकाबले थोड़ा सा पतला है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों दोनों का जब फ्रंट साइड हम देखते हैं दोनों ही आईफोन्स का, तो यहाँ पे जो Display का साइज है उसमें हमको फर्क महसूस होता है। ये जो Display का साइज बड़ा होने की वजह से ही 12 Pro Max जो है 11 Pro Max के मुकाबले सभी डायमेंशंस में बड़ा है। यहाँ पे जो Display है 12 Pro Max में वो दिया है 6.7 इंचेस का, वहीं पे 11 Pro Max में आपको मिलता है 6.5 इंचेस का। यहाँ पे Display बड़ा है, लेकिन जो ओवरऑल फॉर्म फैक्टर है वो काफ़ी हद तक उतना ही है दोनों फ़ोन्स का, क्योंकि जब आप 12 Pro Max की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको बेजल्स जो है पतले नजर आएंगे 11 Pro Max के मुकाबले। ऐसा क्यों है, पतले क्यों लगते हैं जबकि है नहीं? क्योंकि यहाँ पे आपको मिलते हैं फ्लैट साइड्स, और ये जो फ्लैट साइड्स है इसकी वजह से एप्पल इस ग्लास को कम्प्लीटली लेके जा पाया है एज टू एज तक। कंप्लीट फ्लैट ग्लास आपको देखने मिलता है 12 Pro Max में, जबकि 11 Pro Max का जो ग्लास है उसके एजेस है स्लाइटली कर्व्ड। लेकिन जो बड़ा साइज दे के रखा है एप्पल ने 12 Pro Max का 11 Pro Max के मुकाबले, ये इसको ज़्यादा जो है डिफिकल्ट नहीं बनाता यूज़ करने में वेट के मामले में, क्योंकि दोनों का वेट जो है it is exactly same. लेकिन अगर बात करें दोस्तों वन हैंडेड यूजेज की, तो दोनों फोन्स इतने बड़े हैं कि इसमें वन हैंडेड यूजेज का तो सवाल आता ही नहीं है। लेकिन अगर आप बड़ा फ़ोन ले ही रहे हो तो वो जो छोटा सा Display के साइज में फ़र्क है, जो बड़ा Display आपको 12 Pro Max में मिलता है वो आपके लिए बेनिफिशियल ही होगा। Display की क्वालिटी, Display की मैक्सिमम ब्राइटनेस, सभी चीज़ें दोनों फ़ोन के अंदर एग्जैक्टली आपको सेम देखने मिलती है। दोनों ही टिपिकल कंडीशन में 800 निट्स का ब्राइटनेस आपको देते हैं और एच डी आर कॉन्टेंट को व्यू करने के टाइम पे ये 1200 निट्स तक जा सकते हैं। दोनों के Display एग्जैक्टली सेम है, ओलेड पैनल है और इसका जो पिक्सल्स पर इंच है, जो पी पी आई होता है, वो भी एग्जैक्टली सेम है, यानी कि 458 PPI। दोनों के फ्रंट में आपको ये जो नॉच नज़र आ रही है, इस नॉच में देखने मिलता है एक 12 मेगापिक्सल का ट्रू डेप्थ कैमरा सिस्टम, जो कि फेस आईडी अनलॉक के भी काम आता है। और यहाँ पे जो फेस अनलॉक है वो दोनों फ़ोन में इक्वली फास्ट है, इसमें आपको कोई भी फ़र्क महसूस नहीं होगा। अगली चीज़ है दोस्तों Water resistance. अगर आपका दिल बहुत बड़ा है, इतना पैसा आपके पास है कि इसको लेके आप पानी में भी डुबाना चाहते हो, तो ये बता दूं आपको कि 11 Pro Max के मुकाबले जो 12 Pro Max है उसमें आपको स्लाइटली बेटर Water resistance देखने मिलता है। लेकिन दोनों ही I P sixty eight certified है, बट 12 Pro Max जो है वो 6 मीटर्स पानी तक आप लेके जा सकते हो, 11 Pro Max को 4 मीटर तक। लेकिन ये कोई गोप्रो नहीं है, जो दोनों डिवाइसेस है ये आपको सिर्फ बारिश और एक्सीडेंटल जो स्पिल्स होते हैं उससे प्रोटेक्शन के लिए ये आईपी रेटिंग प्रोवाइड करते हैं। अगर आप इसको पानी में डुबाते हो, फ़ोन ख़राब हो जाते हो, तो एप्पल इसकी कोई भी वारंटी नहीं देगा आपको। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों एक मेन डिफरेंस के बारे में, जो कि है इसका इंटरनल स्पेसिफिकेशन। दोनों के अंदर स्लाइटली डिफरेंट इंटरनल्स आते हैं। 11 Pro Max में आपको A thirteen bionic chipset देखने मिलता है, वहीं पे 12 Pro Max में आपको मिलता है A fourteen bionic chipset, और 12 Pro Max में आपको मिलता है छह जी बी का ram, जबकि 11 Pro Max में आपको मिलता है चार जी बी का ram. इसी के साथ इंटरनल स्टोरेज जो है दोनों में मैक्सिमम फाइव वन टू जी बी और टू फिफ्टी सिक्स जी बी तो आपको देखने मिलती है, लेकिन जो बेस स्टोरेज है वो 12 Pro Max का it is one twenty eight G B, जबकि 11 Pro Max में आपको जो बेस स्टोरेज देखने मिलता है that is just sixty four G B. Pro model का नाम रखा हुआ है एप्पल ने और इसके अंदर सिर्फ सिक्सटी फोर जी बी देता है, ये एक बहुत बुरी बात है। एनीवेज ये गलती इस बार करेक्ट किया, वन ट्वेंटी एट जी बी जो है it is more than enough, sixty four G B बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। अब यहाँ पे Performance में जो डिफरेंस है ये ना के बराबर है। मैंने speed test करके रखा है, चैनल पे आप चेकआउट कर सकते हैं। आपको बेंचमार्क में डेफिनेटली दोनों के फ़र्क देखने को मिलेगा, लेकिन performance day to day life, gaming या कोई भी हैवी से हैवी टास्क आप कर लेंगे, इसमें फ़र्क नहीं है। लेकिन सिक्स जी बी का ram जो है it is slightly more future proof, जब और ज़्यादा हैवी एप्लीकेशन आने लगेंगे और आईओएस और ज़्यादा हैवी होता चला जाएगा उस टाइम पे आपको 12 Pro Max जो है वो ज़्यादा बेहतर साथ देगा। अब यहाँ पे chipset जो नया आया है 12 Pro Max में 11 Pro Max के मुकाबले, इसकी मदद से एप्पल ने इसके अंदर देखे रखा है एक नया न्यूरल इंजन, जो कि नेक्स्ट जनरेशन का न्यूरल इंजन है, जिसकी मदद से बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें जो है आपका 12 Pro Max कर सकता है, जो कि 11 Pro Max नहीं कर सकता। और ये जो अच्छी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे कैमरा डिपार्टमेंट के बारे में बात करते वक्त। तो यहाँ पे दोस्तों इसी के आ जाते हैं हम लोग कैमरास के ऊपर। तो कैमरास जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे तीनों के अंदर पीछे ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, दोनों के अंदर जो है एक एक फ्लैश दिया हुआ है बैक साइड में, लेकिन यहाँ पे 12 Pro Max के अंदर मिलता है आपको लाइडार स्कैनर। अभी जो लाइडार स्कैनर है ये डेप्थ सेंसिंग के काम आता है और रात के अंधेरे के वक्त भी ये फोकसिंग में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करता है। यहाँ पे काफ़ी हद तक जो है एप्पल ने कैमरा के डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया है 12 Pro Max में 11 Pro Max के मुकाबले। हमने एक फुल इन डेप्थ कंपैरिजन भी किया था दोनों के कैमरास का। वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वाइड एंगल में, अल्ट्रा वाइड एंगल में और टेलीफोटो जूम लेंस को इस्तेमाल करते वक्त सभी के अंदर जो 12 Pro Max है it is performing better. Stabilization के मामले में भी अगर हम डिस्कस करते हैं तो 12 Pro Max में 11 Pro Max के मुकाबले बेहतर स्टेबलाइजेशन मिलता है, क्योंकि इसमें सेंसर शिफ्ट इमेज स्टेबलाइजेशन आता है और इसके sensors भी बड़े हैं, तो लो लाइट में ये बेहतर परफॉर्म करते हैं। साथ ही साथ सभी कैमरास के अंदर, आगे पीछे के सभी कैमरास के अंदर 12 Pro Max में आपको मिलता है डीप फ्यूजन की टेक्नोलॉजी, तो ज़्यादा बेहतर फोटोज़ और ज़्यादा हाई क्वालिटी के फोटोज़ 12 Pro Max लेता है 11 Pro Max के मुकाबले। और इसी के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त फीचर है 12 Pro Max में, जो कि है नाइट मोड सभी कैमरास के ऊपर, चाहे फ्रंट फेसिंग कैमरा हो चाहे रियर फेसिंग कैमरा हो, सभी में night mode, night mode time lapse सारे फंक्शंस आपको मिल जाएंगे, जो कि 11 Pro Max के मुकाबले इसको काफ़ी बेहतर बनाते हैं। 11 Pro Max में आपको डीप फ्यूजन मिलता है लेकिन सिर्फ रियर कैमरा में, और 11 Pro Max में आपको नाइट मोड मिलता है लेकिन सिर्फ रियर के जो मेन कैमरा है, वाइड एंगल कैमरा, उसके अंदर ही देखने मिलता है। 12 Pro Max का जो टेलीफोटो जूम लेंस है उसके अंदर भी एप्पल ने इंप्रूवमेंट किया है, जहां पे 2.5 टाइम्स तक जूम कर सकता है ये, जबकि 11 Pro Max करता है 2 टाइम्स तक ऑप्टिकली जूम। इसी के साथ दोस्तों जो 12 Pro Max है इसके कैमरा से आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त 4K Dolby Vision HDR के अंदर भी शूट कर सकते हो, सभी कैमरा सभी लेंसेज के ऊपर, जो कि 11 Pro Max में बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। iPhone 12 Pro Max में दोस्तों एक और फीचर भी आया है जो कि एप्पल का प्रो रॉ है। अब जो ये प्रो रॉ है इसमें आप क्या कर सकते हो, बेसिकली DSLR में जैसे आप रॉ इमेजेस शूट करते हो वैसे ही आपके 12 Pro Max के कैमरा से भी आप रॉ इमेजेस टाइप के इमेजेस शूट कर सकते हो, जिसको बाद में एडिटिंग के वक्त आप ज़्यादा अच्छे से ट्वीक कर पाएंगे। अब अगले पॉइंट पर आ जाते हैं दोस्तों, जो कि है Network एंड कनेक्टिविटी। देखिए दोनों फोन जो है डुअल सिम्स को सपोर्ट करते हैं, एक ई सिम है एक रेगुलर सिम है। दोनों के अंदर आपको wifi 6 देखने मिलता है, तो बेहतरीन wifi Performance आपको देखने मिलेगा दोनों के अंदर। दोनों के अंदर आपको NFC मिलता है, सारे एंटेना, सारे sensors, सब चीज़ जो है दोनों के अंदर सेम है।
लेकिन iPhone 12 Pro Max is a 5G handset जो कि iPhone 11 Pro Max कभी भी सपोर्ट नहीं करेगा। आपका iPhone 11 Pro Max हमेशा 4G पे ही अटका रहेगा, जबकि जब 5G आ जाएगा तब 12 Pro Max पे भी आप 5G का मज़ा ले सकते हैं। आपके लिए ये कितना बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर है, अब इसके बारे में आपको सोचना है। क्या आप इस फ़ोन को लेने के बाद पाँच साल तक इस्तेमाल करने वाले हैं? अगर करने वाले हैं तो डेफिनेटली 12 Pro Max में आपको बेहतर Performance देखने मिलेगा 5G के मामले में 11 Pro Max से। अदरवाइज 4G के ऊपर दोनों में आपको सारी स्पीड, सारी कनेक्टिविटी, जो फ़ोन कॉल की क्वालिटी है, हर चीज़ एग्जैक्टली सेम देखने को मिलेगी। फाइनल चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, जो है बैटरी कैपेसिटी। अभी यहाँ पे एप्पल ने क्या किया है, iPhone 12 Pro Max में 11 Pro Max के मुकाबले तकरीबन 300-400 mAh capacity की बैटरी कर दी है कम। 11 Pro Max आपको बहुत ही बेहतरीन बैटरी कैपेसिटी या बैटरी का आउटपुट देने वाला, बैटरी बैकअप देने वाला फ़ोन था। तो यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हो गए कि 12 Pro Max में एप्पल ने बैटरी इतनी कम क्यों किया है, 300-400 mAh capacity battery कम क्यों किया है। But I was surprise to know जब मैंने यूज़ किया इसको इतने टाइम, काफ़ी टाइम से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ जब से आया है, यहाँ पे जो बैटरी का आउटपुट है, जो बैटरी का बैकअप है, वो दोनों के अंदर एग्जैक्टली सेम है। 12 Pro Max भी उतना ही लास्ट करता है जितना iPhone 11 Pro Max। ये कैसे पॉसिबल है? ये पॉसिबल हुआ है A14 bionic chipset की मदद से। इसके अंदर जो नया chipset देके रखा है एप्पल ने, ये इतना ज़्यादा पावर एफिशिएंट है कि ओवरऑल heating को और जो थ्रॉटलिंग होती है और हीट की वजह से जो बैटरी कैपेसिटी आपकी कम होती है, बैटरी का बैकअप कम होता है, इस सब चीज़ों को फैंटास्टिक तरीके से मैनेज करता है। iPhone 12 Pro Max iPhone 11 series के सभी आईफोन्स के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कम हीट होता है। तो यहाँ पे जो बैटरी हेल्थ है वो भी अच्छे तरीके से आप मेंटेन करके रख सकते हो। यहाँ पे गाइज आप मेरे फ़ोन में देख ही सकते हैं कि कितने टाइम से मैं अपने 12 Pro Max को यूज़ कर रहा हूँ और every day I am charging it with Apple's fast charger. 20 watt का चार्जर से मैं इसको चार्ज कर रहा हूँ। अभी भी इसकी जो मैक्सिमम कैपेसिटी है बैटरी हेल्थ की, that is 100%। यहाँ पे देख सकते हैं आप, it is 100% battery health capacity. Obviously मैं अपने जो टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको बताता हूँ वो तो यूज़ करता ही हूँ, लेकिन यहाँ पे जो एप्पल ने यहाँ पे हीट मैनेजमेंट किया है 12 Pro Max के अंदर, वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से किया है। तो यहाँ पे दोस्तों Conclusion पे आ जाते हैं कि कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए। अगर आप अभी मार्केट में हो और आपके पास पैसे की कोई कमी नहीं है तो सीधा जाइए और 12 Pro Max ले लीजिए, क्योंकि ये जो खूबसूरती प्रोवाइड करता है आपको, एकदम आपको कोई ज्वेलरी की तरह लगेगा, ये कोई गहने की तरह लगेगा, कोई ऑर्नामेंट की तरह लगेगा। बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही फैंटास्टिक लुकिंग ये फ़ोन है जो आपको बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील देता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर जो कैमराज है ये आउटस्टैंडिंग है। अगर आप रात के वक्त में, दिन के वक्त में, किसी भी वक्त में कोई भी ऑब्जेक्ट का फोटो लेते हो, कोई स्टोरी भी शूट करते हो, इतनी फैंटास्टिक स्टोरी और इतनी फैंटास्टिक फोटो आती है विच इज़ जस्ट फिनोमिनल. इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर जो Battery life आपको देखने मिलती है, it is also outstanding. लोगों को लगा था कि नहीं यार बैटरी कैपेसिटी कम किया है तो Battery life खराब होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको अमेजिंग अमेजिंग Battery life इसके अंदर देखने मिलती है। लेकिन दोस्तों अगर आप वैल्यू फॉर मनी का सोचते हो तो iPhone 12 Pro Max is not at all value for money. जो असली वैल्यू फॉर मनी है that is iPhone 11 Pro Max. iPhone 11 Pro Max आपको इससे काफ़ी कम में मिल जाता है, तकरीबन अस्सी हज़ार के आसपास या सेवेंटी थाउजेंड के आसपास आपको iPhone 11 Pro Max देखने मिल सकता है ऑफलाइन मार्केट के अंदर। और उन लोगों के बारे में बात करें तो दोस्तों जो ऑलरेडी iPhone 11 Pro Max owner है, मेरे हिसाब से अगर आप मेरी माने, अगर मैं आपकी जगह होता तो कभी भी iPhone 11 Pro Max से 12 Pro Max के ऊपर अपग्रेड नहीं करता। लेकिन मैं आपकी जगह नहीं हूँ तो मुझे करना पड़ता है क्योंकि मैं रिव्यूअर हूँ और I have to buy the latest iPhone. लेकिन अगर आप समझदार है तो 11 Pro Max को बेचकर 12 Pro Max पे मत जाइए, क्योंकि Performance में और बहुत सारी चीज़ों में आपको बेहतर चीज़ें तो देखने में मिलेगी। ऑब्वियसली बात है, आप नए जनरेशन का आईफोन ले रहे हो, लेकिन ये जो प्रीमियम आप पे करोगे इसके लिए iPhone 11 Pro Max के ऊपर, ये वर्थ इट नहीं है। तो एक और साल कंटिन्यू कर लीजिए अपने iPhone 11 Pro Max को, बहुत ही बेहतरीन फ़ोन है। 5G अभी इंडिया में आया नहीं है, जब आईफोन 13 आएगा तो आपको बहुत सारी उसमें बेहतर फीचर्स देखने मिलेंगे iPhone 12 Pro Max के मुकाबले। रही बात दोस्तों, मैंने अपने फ़ोन्स कहाँ से लिया था, कितने में लिया था, तो 12 Pro Max तो आप जानते ही है कि मैंने Cellbuddy से लिया था ये वाला, और ये ब्रांड न्यू था और ये यूएसए वाला वेरियंट है मेरा। इसके लिए इसमें जो एम एम वेव वाली टेक्नोलॉजी वाला जो एंटेना है वो यहाँ पे देके रखा है उन्होंने। और जो मेरा iPhone 11 Pro Max है ये भी मैंने वहाँ से लिया था। I don't remember the exact rate, मुझे याद नहीं है। अगर मुझे उनका लिंक मिलता है तो I drop it in the description. ये जो मैंने ख़रीदा था ये भी उनसे जो है ख़रीदा था, लेकिन इसको मैंने ख़रीदा था एज अ डेमो फ़ोन या open box फ़ोन था, ये एकदम ब्रांड न्यू नहीं था, लेकिन इसकी जो बैटरी हेल्थ मुझे मिली थी दैट वाज 100%। यहाँ पे आप इस फ़ोन में देख सकते हैं मेरा 11 Pro Max है कि मेरी बैटरी कैपेसिटी आज भी इट इज़ स्टिल 100%। तो यहाँ पे दोस्तों ये था Conclusion हमारा कि कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए, कौन सा लेना चाहिए। अगर आपने ले लिया iPhone 12 Pro Max तो इससे अच्छा आज की तारीख में कोई और स्मार्टफोन नहीं है। It is the best smartphone money can buy right now. और अगर आपके पास आज भी iPhone 11 Pro Max है या थोड़े पैसे बचाकर आप 11 Pro Max के लिए जाना चाहते हो तो आप बहुत अच्छा डिसीजन ले रहे हो और बहुत ही स्मार्ट डिसीजन ले रहे हो, क्योंकि ये गैजेट्स है और इनके ऊपर ज़्यादा पैसे बर्बाद करके कोई मतलब नहीं है। तो आप लोग क्या सोचते हैं दोस्तों इस कंपैरिजन के बारे में, आपको कौन सा फ़ोन बेहतर लगता है मुझे नीचे कमेंट्स में लिख के बताइए। इसका Camera comparison मैंने किया हुआ है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Good bye.